सर मैं पढ़ाई करती हूँ।
<laughs> अरे यहाँ तो सभी पढ़ाई करने वाले हैं, कोर्स में पूछ रहा हूँ कौन सा है।
Sir ancient history honours sir.
अभी इतना क्यों डर के बोल रही हो?
सर कुछ नहीं ऐसे ही थोड़ा।
हा? कहाँ की रहने वाली हैं आप?
बिहार।
आपका नाम क्या है?
सृष्टि मिश्रा।
एक बात बताओ, जो माहौल आपको यहाँ पढ़ाई लिखाई का है वो बिहार में एक पटना वीमेंस कॉलेज सेवेंटीज़ के टाइम में, एटीज़ में भी बहुत अच्छा वहाँ का पटना वीमेंस कॉलेज माना जाता था, अभी वो कैसा है उधर?
सर अभी तो चीन वहाँ पे तो पढ़ाई को लेके बहुत ही मतलब पीछा है पीछे है मतलब बिहार का पढ़ाई क्योंकि वहाँ पे यहाँ पे ग्रेजुएशन हमें टाइमली कराया जाता है तीन साल में हो जाता है।
तीन साल में हो जाता है
वहाँ पे जैसे पटना है तो पटना हम आरा से बिलोंग करते हैं तो आरा में पाँच साल लेता है बिल्कुल पाँच साल लेता है और वहाँ
ग्रेजुएशन, पाँच साल और वहाँ के शिक्षा मंत्री रामचरितमानस के लिए परेशान है।
<laughs> और वहाँ पे चार साल लेते हैं। तो इस मामले में सर बिहार एजुकेशन के मामले में तो बहुत पीछे है मेरे हिसाब से।
हाँ जी, आ, आप में से कोई बोलेगा? बोलो बोलो बच्ची, क्या नाम है तुम्हारा, क्या पढ़ती हो?
सर सृष्टि तिवारी नाम है मेरा। अ, मैं आर्य महिला पीजी कॉलेज में BA second year English honours की स्टूडेंट हूँ।
हाँ तो बताओ, तो हम जो बच्चियों से बात पूछ रहे हैं कि तुमको लगता है कि नौजवानों के मुद्दे, छात्रों छात्राओं के मुद्दे या इनको वो जगह मिल रही है? क्योंकि आधी आबादी के नाम पर तो महिलाओं को बहुत कहा जाता है, आधी आबादी है, महिलाएं बहुत सशक्त हो रही हैं, चार लड़कियां पायलट बन जाती हैं तो उनकी इतनी स्टोरी छपती है। लेकिन देश में अगर सवा सौ करोड़ जनसंख्या है तो साठ करोड़ महिलाएं हैं या थोड़ी ज़्यादा ही हैं, और लड़कियां तो और भी तीस परसेंट उसमें ज़्यादा हैं। तुमको लगता है कि मेन स्ट्रीम मीडिया में, मेन स्ट्रीम politics में लड़कियों को वो जगह मिल रही है, या अभी बस सिंबल के तौर पे उनको मंत्री बना दिया जाता है, सिंबल के तौर पे उनको टिकट दे दिया जाता है, सिंबल के तौर पर रिजर्वेशन जहाँ जहाँ है महिलाएं लड़ा दी जाती हैं। आज भी देखो, सीट अगर रिजर्व होती है प्रधान की महिला के लिए तो महिलाएं मीटिंग में नहीं जाती हैं, प्रधान पति जाते हैं। अगर गांव से आती हो तो प्रमुख बना दी जाती है तो प्रमुख का पति जाता है। अभी भी ये व्यवस्था चल रही है। तो एक नौजवान के तौर पर तुम क्या सोचती हो?
सर, जो आपने कहा कि एक सिंबल के तौर पे सिर्फ महिलाओं को कुछ सीटें दे दी जाती हैं ताकि लोगों में ये भावना ना।
नहीं, मैं कह रहा हूँ ये अभी सिंबोलिज्म ही है या हकीकत में महिलाएं अपने को एम्पावर्ड फील कर रही हैं?
सर, अभी आ, हमारा इंडिया जैसे अंडर डेवलपमेंट है तो यहाँ पे फील तो करती होंगी बट उतना आगे नहीं आई हैं महिलाएं। अभी जैसे धीरे धीरे एम्पावरमेंट, वुमेन एम्पावरमेंट हर जगह हमारे यहाँ लोगों को बताया जा रहा है, अवेयर किया जा रहा है कि नहीं महिलाओं को भी आगे आना चाहिए। एक रूढ़िवादी सोच जो है, जो आपने बताया कि प्रधान के, के लिए यदि महिला चयनित होती है तो उनके पति को आगे भेजा जाता है, तो ये कहीं ना कहीं उनको चयनित तो कर दिया गया लेकिन उनके पति को क्यों भेजा गया, इसके पीछे उनकी रूढ़िवादी सोच है कि महिला को नहीं भेजना है किसी भी मीटिंग में या किसी भी ऐसे पब्लिकली वहाँ पे हमें अपने परिवार की महिलाओं को नहीं एक्सपोज करना, नहीं भेजना है। तो ये कहीं ना कहीं उनकी रूढ़िवादी सोच है।
तो नहीं कह सकते सर कि कम्प्लीटली हमारे इंडिया में अभी वुमेन एम्पावरमेंट हो गया है।
एक और मेरा सवाल है, चूंकि मैं गांव देहात का आदमी हूँ, भारत कई भारत है ना, एक तो इंडिया है जो दिल्ली मुंबई और एक भारत है जिस जहाँ के हम लोग हैं, जहाँ की बच्ची हैं, इसमें ज़्यादातर गांव की बच्चियाँ हैं, छोटे शहरों कस्बों की बच्चियाँ हैं। तुम ये फील करती हो कि अगर तुम बड़े शहर में किसी बड़े घर में पैदा हुई होती तो तुमको ज़्यादा अवसर मिलते?
आ, नहीं सर, मुझे आ, बहुत ज़्यादा की लालसा या बहुत वैसी नहीं है। मैं जिस परिवार से बिलोंग करती हूँ मैं बहुत संतुष्ट हूँ। और जहाँ तक आ, सर मेरा तो पहले साइंस फील्ड था, बट मैंने फिर चेंज करके आर्ट्स का फील्ड चूज़ किया। तो यहाँ पे कभी भी मेरे पेरेंट्स ने मुझे इस चीज़ के लिए प्रेशराइज़ नहीं किया या कभी मुझे अपोज़ नहीं किया कि तुमने साइंस छोड़ के तुम फिर आर्ट्स में क्यों आई। तो मुझे ये अपनी फैमिली के थ्रू तो ये चीज़ बिल्कुल भी नहीं महसूस होती कि मैं कहीं और किसी दूसरे शहर में होती या किसी अन्य परिवार में किसी
यानी तुम जो करना चाहती हो उसकी आज़ादी तुमको मिल रही है।
यस सर।
और आप कहाँ से हो?
मैं बनारस से ही हूँ।
तो, तो बनारस छोटा शहर है?
नहीं सर।
मैंने तो सोचा जैसे छोटे गांव।
सर जैसे आपने कहा दिल्ली, बॉम्बे, बैंगलोर जैसे जो बड़ी बड़ी हमारी सिटीज़।
अरे तो बनारस टक्कर दे रहा है, सब दे यहीं आ रहे हैं।
जी ये सही है।
बनारस तो हमेशा से बहुत आगे रहा है, तीन तीन चार चार यूनिवर्सिटी बनारस में। अब इधर कुछ बच्चियां हैं। हाँ बताइए, आपका नाम क्या है? कौन कौन बोलेगा यहाँ?
नैन्सी.
क्या किस क्या कोर्स कर रही हो बेटा?
AIHC honours BA.
हाँ,
BA AIHC honours
ए आई।
या एंशिएंट हिस्ट्री ऑनर्स। हाँ जी।
अच्छा, तो क्या है आपका विचार, ये जो मैं पूछ रहा हूँ सबसे, बच्चियों के बीच, छात्राओं के बीच Mahaul Kya Hai?
सर अ, अच्छा लगता है, मतलब ऐसा कॉलेज वगैरह भी सब अच्छा है, लेकिन कोविड मुझे ऐसा लगता है कि ज़्यादा बेटर होता है, क्योंकि वहाँ पर ऐसे हम कोएड कॉलेजेस जो होता है, क्योंकि वहाँ पर ऐसा होता है ना कि जो दूसरे अ, वो लोग होते हैं उनके साथ हमें इंटरेक्शन करने को मिलता है।
क्या?
मतलब हमें ऐसा लगता है कि हमारा जो एक अपोजिशन है वो कैसा है, मतलब हमारी बात कितना सुनी जाती है या फिर सर हुआ ही नहीं।
तो तुम क्यों नहीं गई कोएड में पढ़ने के लिए? तो कोई नहीं, अभी कौन दुनिया चली जा रही है, पोस्ट ग्रेजुएशन कर लेना।
अरे कोई बात नहीं, अभी अभी ऐसे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अच्छा लगता है, मतलब सब लड़कियां सब फ्रेंड्स वगैरह भी सब अच्छा है तो अच्छा लगता है।
और ये तुम क्या बनना चाहती हो?
सर अभी तो ऐसा कुछ वो नहीं है, एम नहीं है, मतलब अभी ग्रेजुएशन करेंगे।
अभी एम खाली कोएड में पढ़ने का है?
नहीं नहीं, अ, अभी ग्रेजुएशन करेंगे, उसके बाद जैसे कॉम्पिटिशन एग्जाम्स वगैरह।
सर फर्स्ट ऑफ ऑल मेरा नाम संचिता राय है, मैं अ, हिंदी ऑनर्स से हूँ, बीए कर रही हूँ। सर सबसे पहले तो यहाँ पे हम ये बोलना चाहते हैं कि एजुकेशन पॉलिसी जो है हमारी जब से कोरोना आया है, जब से हमारे देश में कोरोना आया है तब से बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गई है, जिसकी वजह से स्टूडेंट बहुत ज़्यादा इफेक्ट हो रहे हैं। तो सबसे पहले उसको मेन उसको वो जैसे पहले था वैसे करना ज़रूरी है सर, क्योंकि हम लोग भी दो हम लोग एक साल के अंदर दो साल ग्रेजुएट होने जा रहे हैं। एक साल में हम लोग ने दो साल पूरा कंप्लीट हो गया हम लोग का। और सर हम लोग का जहाँ सिक्स सेमेस्टर छः महीने का एक सेमेस्टर होता था, वहाँ हम लोग को दो दो महीने ही पढ़ा के और फिर हम लोग को एग्ज़ाम देने पे वो कर हो जा रहा है।
आप भी कुछ बोलना चाहते हो?
Sir, myself Manjula Dwivedi and I am from A I C honours ancient history. और सर मैं ये कहना चाहती हूँ, रिजर्वेशन इज़ ओके, मतलब सोसाइटी में ठीक है, मुझे रिजर्वेशन से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर वही रिजर्वेशन एक इंडिविजुअल को फाइनेंशियल बेसिस पे दिया जाए, क्योंकि मैं जनरल कैटेगरी से हूँ और मैं ये चीज़ मतलब बहुत जगह फेस कर चुकी हूँ कि मेरा मार्क मार्क्स उनसे बेटर होता है, पर क्योंकि मैं जनरल से हूँ तो मुझे उतना रिजर्वेशन नहीं है, तो मुझे उससे नीचे का कॉलेज मिलेगा। और ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिनका जो इंडेक्स था वो मेरे से कम था, लेकिन उनको मेन कैंपस मिला है जस्ट because क्योंकि वो आते हैं रिजर्वेशन की कैटेगरी में। तो सर क्यों नहीं वो रिजर्वेशन हम फाइनेंशियल बेसिस पे दे रहे हैं? क्यों हम एजुकेशन को, क्योंकि मेहनत तो सारे बच्चे इक्वल कर रहे हैं ना, तो क्यों हम उस मेहनत को नहीं देख रहे हैं? हम उसको फाइनेंशियली दें, वो अपनी नीड्स पूरी करें, हम अपनी नीड्स पूरी करें, पढ़ाई मेहनत बराबर करें और वहाँ पे वो रिजर्वेशन आप दीजिए।
हाँ, ये तो बहस बहुत लंबी है तुम्हारे, ये इस बहस की आर्थिक आधार पर हो, जातिगत आधार पर हो, अभी आर्थिक आधार, अभी अभी आर्थिक आधार पर सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज हुआ था, लेकिन उन्होंने कहा सही है।
नहीं सर, जातिगत तो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए।
तो अब देखो, समीक्षा होने की बात हुई थी दस दस साल पे, और आरक्षण की तरफदारी करने वाले लोग भी हैं जो सदियों से, हजारों सालों से जाति के नाम पर उनके आ, उनका व्यवसाय फिक्स कर दिया गया था कि इस जाति का आदमी पानी भरेगा, इस जाति का आदमी चमड़े का काम करेगा, इस जात का आदमी दूध का काम करेगा, इस जात का आदमी सब्जी बोएगा। ये भी जो हजारों सालों से
सर जब वो रिजर्वेशन स्टार्ट हुआ था वो फिफ्टी इयर्स के लिए था, लेकिन अब वो फिफ्टी इयर्स पूरे हो चुके हैं, तो अब वो फिफ्टी इयर्स के बाद उसको फाइनेंशियल बेसिस पे क्यों नहीं कर देते हैं?
हाँ, बीच बीच में ये देखना चाहिए कि कौन जनरल कैटेगरी में, और जनरल आरक्षण की बहस तो बहुत लंबी है।